हेलो एवरीवन, आज हम करने जा रहे हैं ARUN SHARMA book का question number 29 time speed distance chapter, ठीक है। L.O.D 1, a plane left half an hour later than the scheduled time and in order to reach its destination 1500 kilometer away in time, it had to increase its speed by 33.33% over its usual speed. Find its increased speed, ठीक है। तो क्वेश्चन में दिया गया है डेस्टिनेशन 1500 किलोमीटर है, ठीक है, मतलब कि जो टोटल डिस्टेंस हो जाएगा वो 1500 किलोमीटर, ठीक है। तो मतलब डिस्टेंस कांस्टेंट है, ठीक है। तो डिस्टेंस कांस्टेंट है तो टाइम जो रहेगा वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल हो जाएगा स्पीड का, मतलब टाइम बढ़ेगा तो स्पीड घटेगा, टाइम घटेगा तो स्पीड बढ़ेगा। क्योंकि फॉर्मूला क्या होता है, T is equals to distance by speed होता है। तो डिस्टेंस कांस्टेंट है तो प्रोपोर्शनल हो जाएगा स्पीड टाइम के, है ना। तो अब देखिए, तो इस, इससे हम एक चीज़ डिराइव कर सकते हैं कि जो टी, अ, जो टी न्यू है by T original is equals to sound, uh, speed original divide by speed new होगा ना, इसे रिलेशन से, क्योंकि इन्वर्सली प्रोपोर्शनल, तो न्यू बाय ओल्ड का ratio is equals to old by new का रेशियो हो जाएगा स्पीड का, ठीक है। तो अब देखिए, हम, हमको गिवन है क्वेश्चन में, अ, S O divide by S N, speed का रेशियो गिवन है ओल्ड और न्यू का, तो वो कैसे हो जाएगा, अ, ओल्ड स्पीड जब एक्स रहेगा तो नया स्पीड बढ़ता है 33.33% में, वो क्वेश्चन में कहा है, तो 33.33% एक्चुअल में होता है वन बाई थ्री, मतलब वन बाई थ्री से बढ़ता है, ठीक है। तो मान लीजिए पहले एक्स तरह था, अब वन बाई थ्री एक्स से बढ़ता है तो ऐड हो जाता है वन बाई थ्री एक्स। तो अब, अ, एल सी एम लेंगे तो हमारा फिर आएगा फोर एक्स बाई थ्री, मतलब फोर एक्स बाई थ्री हो जाएगा न्यू स्पीड। तो फोर एक्स बाई थ्री लिखा, एक्स एक्स कटा और थ्री ऊपर चला गया तो थ्री बाई फोर आ गया, मतलब S O by S N, यहाँ पे S O by S N का वैल्यू हो जाएगा थ्री बाई फोर। तो हम ऐसे लिख सकते हैं थ्री बाई फोर। तो हमको यहाँ से time new by time old का वैल्यू भी मिल गया थ्री बाई फोर। अब क्वेश्चन में बोल रहा है, हम यहाँ पे लिखते हैं अच्छे से T N by T O is equals to three by four. Question में बोल रहा है कि जो प्लेन था हाफ एन आवर लेट रहा शेड्यूल टाइम से, ठीक है, मतलब नया टाइम हमेशा लेट रहेगा। तो ओल्ड टाइम में जैसे देखिए यहाँ पे फोर है तो यहाँ पे थ्री है, है ना, टाइम कम लग रहा है, वहाँ पे आधा घंटा कम लगता है ना। और यहाँ पे रेशियो कितना कम है, ए, एक कम है, रेशियो का एक बराबर होगा हाफ एन आवर कम, मतलब thirty minute thirty by sixty, तो यहाँ से वन बाई टू आ जाएगा। देखिए यहाँ पे क्या था कि जो प्लेन था वो अपने डेस्टिनेशन पहुँचने के लिए आधा घंटा लेट हो चुका था, इसलिए उसको अपने शेड्यूल टाइम पे पहुँचने के लिए स्पीड इंक्रीज़ करना पड़ा था। मतलब कि, अ, जो प्लेन रहेगा उसको हाफ एन आवर कम लगेगा। मान लीजिए पहले टी टाइम लगता था, अब लगेगा टी माइनस थर्टी टाइम। तो वही है, रेशियो में कितना कम लग रहा है, वन कम लग रहा है, ठीक है। तो वन किसके बराबर, थर्टी मिनट्स को थर्टी में आवर में कन्वर्ट कर लिया वन बाई टू, तो मतलब one is equals to one by two. अब हम लोग को टाइम बोल रहा है कि इंक्रीज टाइम क्या है, मतलब हम लोग को सबसे पहले निकालना है टी एन निकालना, मतलब न्यू टाइम, ठीक है। तो कितना हो जाएगा, थ्री का वैल्यू हो जाएगा थ्री बाई टू, मतलब वन पॉइंट फाइव आवर्स। तो टोटल जर्नी का टाइम आ गया वन पॉइंट फाइव आवर्स। अब हम लोग को पता है कि डिस्टेंस कितना है, फिफ्टीन हंड्रेड किलोमीटर्स, तो डिस्टेंस भी आ गया हमारा फिफ्टीन हंड्रेड किलोमीटर्स। तो यहाँ से हम स्पीड निकाल लेते हैं, न्यू स्पीड या फिर इंक्रीज स्पीड आप जो बोलिए, डिस्टेंस डिवाइड बाय टाइम। ये पॉइंट हटा, ऊपर एक ज़ीरो लगा, one thousand is equals to one thousand kilometre per hour, जो कि हमारा ऑप्शन नंबर डी है। I hope you like the solution. Thank you very much.